हेलो फ्रेंड्स, तो आज की वीडियो में हम कॉलर नेक ब्लाउज़ बनाना सीखेंगे। तो आज मैंने फुल शर्ट कॉलर बनाई है, जिसमें मैंने ब्लाउज़ को वन टक्स पैटर्न में रखा है और इस ब्लाउज़ को मैंने स्लीवलेस में बनाई है। तो इस ब्लाउज़ को कैसे रेडी करनी है आज की इस वीडियो में हम वही सीखेंगे। फुल कटिंग और स्टिचिंग मैं आपको इस वीडियो में दिखाऊंगी। तो चलिए आज की इस वीडियो को जल्दी से स्टार्ट कर लेते हैं। तो देखिए, इस ब्लाउज़ को बनाने के लिए मैंने यहाँ पर 70 सेंटीमीटर मेन कपड़ा और 70 सेंटीमीटर अस्तर का कपड़ा लिया है। अगर आप कम साइज़ में ब्लाउज़ को बना रहे हैं तो वहाँ पर आप 60 सेंटीमीटर का अस्तर और मेन कपड़ा लेंगे तो आराम से आपका ब्लाउज़ रेडी हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पर हम स्लीव्स नहीं लगा रहे हैं। और अगर आप स्लीव्स के साथ ब्लाउज़ को बना रहे हैं तो आप 80 या 90 सेंटीमीटर कपड़ा ज़रूर लीजिए। यहाँ पर मैं 38 साइज़ का ब्लाउज़ बना रही हूँ। सबसे पहले एक सीधा लाइन मैंने ड्रॉ कर लिया है जॉइंट वाली साइड से। यहाँ पर पहले हम बैक पार्ट की कटिंग कर लेंगे। यहाँ पर सबसे पहले देखिए लेंथ के लिए निशान लगानी है। जितना भी लेंथ आप रेडी रखना चाहते हैं उससे एक इंच बढ़ाकर निशान लगा लीजिए। साढ़े पंद्रह इंच पर यहाँ पर मैंने निशान लगाया और इस निशान को यहाँ पर इस तरह से लाइन को सीधा ड्रॉ कर लिया। अब हम इसके अंदर सारे निशान लगाएंगे। तो यहाँ पर देखिए हाई नेक के अकॉर्डिंग यहाँ पर शोल्डर हमें ज़्यादा लेनी है, सात इंच से आठ इंच तक हम ले सकते हैं और डीप नेक के अकॉर्डिंग हम शोल्डर कम लेते हैं। तो यहाँ पर हमारा ब्लाउज़ कॉलर नेक में बन रहा है, यानी कि ब्लाउज़ हाई नेक में बन रहा है, तो इसलिए मैं शोल्डर सात इंच रख रही हूँ और सात इंच का आर्मोल। कॉलर वाली ब्लाउज़ पर आप जितना शोल्डर लेंगे उतना ही आर्मोल लीजिए। आर्मोल यहाँ पर हमें थोड़ा सा लूज़ पहनना होता है कॉलर ब्लाउज़ में। तो इस तरह से दोनों लाइन को मैंने ड्रॉ कर लिया। एक जो है ऊपर से शोल्डर से लाइन ड्रॉ हो गया और इधर का लाइन जो है चेस्ट का लाइन हो गया। तो ये बैक पार्ट है, तो डेढ़ इंच ऊपर से हमें आर्म होल की गोलाई देनी है। देखिए इस तरह से आर्म होल की गोलाई बैक पार्ट में डेढ़ इंच ऊपर से ही करनी होती है। इसके बाद हम चेस्ट के लिए निशान लगाएंगे। अपना चेस्ट का जितना होता है उसका फोर्थ पार्ट पर निशान लगाना होता है। 38 का फोर्थ पार्ट होगी साढ़े नौ इंच, यानी कि 9.5 इंच, और मैंने एक इंच एक्स्ट्रा लिया है सिलाई मार्जिन के लिए। सेम यहाँ पर कमर के लिए वैसे ही निशान लगानी है। 30 है यहाँ पर मेरा कमर का टोटल, उसका चौथा भाग होगी साढ़े सात इंच, और मैंने यहाँ पर दो इंच एक्स्ट्रा लिया है क्योंकि बैक पार्ट में टक्स पॉइंट का भी सिलाई लगाना होता है। तो इस तरह से मैंने सीधा लाइन ड्रॉ कर लिया। अब यहाँ पर देखिए नेक का जो चौड़ाई लेनी है वो यहाँ पर मैं पौना तीन इंच रख रही हूँ। अगर आप कॉलर को बहुत ज़्यादा फिटिंग्स पहनना चाहते हैं तो वहाँ पर आप ढाई इंच का गले का चौड़ाई भी रख सकते हैं। मैंने यहाँ पर पौना तीन इंच रखा है। थर्टी एट साइज़ में पौना तीन इंच जो है काफ़ी होता है। और यहाँ पर मैंने क्वार्टर इंच का लेंथ लिया है, जो डीपनेस है वो मैंने क्वार्टर इंच लिया है, बहुत ही कम लेना है। इस तरह से हल्का सा गुलाई में ड्रॉ करनी है। देन हमें शोल्डर डाउन करनी है, तो कॉलर वाली ब्लाउज़ पर आप एक इंच का शोल्डर डाउन कर सकते हैं। देखिए इस तरह से निशान लगानी है और जो नेक का चौड़ाई जहाँ पर निशान मैंने लगाए हैं वहाँ पर इस निशान को मिला लेना है। तो इस तरह से हमने बैक पार्ट की मार्किंग कंप्लीट कर लिया है। तो अब हम बैक पार्ट की कटिंग कर लेंगे। तो इसके बाद इसी से हम बैक पार्ट से ही फ्रंट पार्ट की कटिंग करेंगे और इस ब्लाउज़ में जो हुक वाली पट्टी हम लगाएंगे वो फ्रंट की तरफ होगी। कॉलर वाली ब्लाउज़ पर आपको फ्रंट में ही हुक को बनानी होगी। तो इस तरह से बैक पार्ट की कटिंग मैंने कर लिया है। शोल्डर डाउन जहाँ पर मैंने किया है वहाँ पर मैंने बस थोड़ा सा मार्जिन रखा है, then cut किया है। तो बैक पार्ट की कटिंग करने के बाद यहाँ पर हम फ्रंट की कटिंग करेंगे। तो ये जो खुली वाली साइड है अस्तर की, वहाँ से हम फ्रंट की कटिंग करेंगे क्योंकि उस तरफ हम हुक बना रहे हैं ना, तो इसलिए। तो इस तरह से देखिए बैक पार्ट को हम रखेंगे। यहाँ पर जो नेक वाली साइड है वो हमारी अस्तर की खुली वाली तरफ रहेगी और जहाँ पर बैक पार्ट जो है ठीक से आ रहा है वहाँ पर रखनी है और सामने की तरफ यानी कि नेक की साइड पर आधा इंच का कपड़ा एक्स्ट्रा रखना है, then as it is marking कर लेनी है बैक पार्ट की तरह ही। तो यहाँ पर सिर्फ कमर की तरफ से एक इंच एक्स्ट्रा लेना है और इस निशान को चेस्ट की लाइन से मिला देना है। तो देखिए इस तरह से आर्म होल की जो गहराई है वो आप अभी भी दे सकते हैं या फिर स्टिचिंग के टाइम पर भी दे सकते हैं। अब यहाँ पर हुक और आई की पट्टी के निशान को छोड़कर पौना तीन इंच पर गले का चौड़ाई लेना है और लेंथ लेना है साढ़े चार इंच यानी कि फोर पॉइंट फाइव इंच। तो ध्यान रहे सामने हुक और आई की पट्टी को छोड़कर यानी कि थोड़ा सा मार्जिन छोड़कर आप इस निशान को ड्रॉ कीजिए इस तरह से। और यहाँ पर अब आप गोल शेप भी बना सकते हैं यानी कि राउंड शेप भी ड्रॉ कर सकते हैं या फिर थोड़ा सा वी शेप में भी अपने गले का शेप जो है बना सकते हैं। तो यहाँ पर वो हम बाद में देंगे, सबसे पहले हम यहाँ पर फ्रंट पार्ट की कटिंग कर लेंगे। तो देखिए मैं यहाँ पर राउंड शेप ड्रॉ कर रही हूँ। राउंड शेप में शर्ट कॉलर बहुत ही अच्छा लुक आता है इसमें। तो इस तरह से मैंने ड्रॉ कर लिया। अब हम इसकी कटिंग कर लेंगे, कोई भी मार्जिन नहीं लेना है, चौक के निशान के ऊपर से कट कर लेना है। तो इस तरह से फ्रंट की भी कटिंग हो गया है और बैक पार्ट की भी कटिंग हो गया है। तो यहाँ पर अगर आप स्लीव्स कटिंग करना चाहते हैं अपने पसंद से आप कोई भी डिज़ाइनर स्लीव्स या फिर सिंपल स्लीव्स बनाइए। इसके ऊपर शर्ट कॉलर के साथ आप फुल स्लीव भी बना सकते हैं, एल्बो लेंथ जो भी आपको पसंद है वो आप बनाइए। तो हम ब्लाउज़ को स्लीवलेस में बना रहे हैं। तो यहाँ पर सबसे पहले हम मेन कपड़े को उठाएंगे और इसे फोल्ड करके रखेंगे। अगर आपके कपड़े के ऊपर कोई भी डिज़ाइन है तो डिज़ाइन का सीधा साइड और उल्टा साइड उसे चेक करते हुए आप कपड़े को फोल्ड कीजिए। तो इस तरह से मैंने अपने कपड़े को फोल्ड कर लिया और इसके ऊपर जो अस्तर की कटिंग है उसे रखेंगे। जो भी पार्ट जॉइंट की तरफ आएगी जॉइंट की तरफ रखनी है। जैसे कि अब हमारा बैक पार्ट जो है वो जॉइंट की साइड पर आएगी और फ्रंट की पार्ट जो है वो ओपन वाली साइड पर आएगी। तो इस चीज़ को ध्यान में रखते हुए आप यहाँ पर अस्तर वाली पार्ट को रखिए इस तरह से और उसके बाद इसकी कटिंग कर लीजिए। लेकिन ध्यान रहे कि जैसे मैं आपको हर वीडियो में बताती हूँ कि आप जो मेन कपड़ा है वो अस्तर से आधा इंच बढ़ाकर कट कीजिए, जिससे कि सिलाई लगाने में इजी हो जाता है। तो देखिए इस तरह से कट कर लेना है और इस तरह से अगर आप कटिंग करेंगे तो बहुत ही जल्दी जल्दी कट हो जाएगी और कोई एक्स्ट्रा चौक से निशान लगाने की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी।
तो दोनों पार्ट की कटिंग करने के बाद ये जितना कपड़ा बचता है इसमें हम अपना कॉलर की कटिंग करेंगे। शर्ट कॉलर यानी कि फुल शर्ट कॉलर बनाने के लिए थोड़ा सा ज़्यादा कपड़ा हमें चाहिए होता है। तो इसके बाद चलिए मैं आपको इसकी स्टिचिंग भी दिखा देती हूँ। यहाँ पर सबसे पहले हम फ्रंट पार्ट को लेंगे। सबसे पहले क्या करनी है, अस्तर के साथ मेन कपड़े को जॉइंट कर लेनी है। तो यहाँ पर जो मेन कपड़ा है उसे हम उल्टा करके रखेंगे इस तरह से, और मेन कपड़े की जो रॉन्ग साइड है वहाँ पर हम अस्तर को रखेंगे। तो देखिए नेक के नेक वाली जो साइड है वो हम इस तरह से रखेंगे और आर्म होल वाली साइड जो है वो हम मेन कपड़े के साथ मिलाकर रखेंगे और चारों साइड पर सिलाई लगा लेंगे। उसके बाद जो भी पार्ट एक्स्ट्रा होता है उसे हम कट कर लेंगे। और सेम उसी तरीके से जो बैक पार्ट है वहाँ पर भी हम अस्तर को रखेंगे। तो जो मेन कपड़ा है उसकी रॉन्ग साइड की तरफ मैं रख रही हूँ अस्तर को, साइड पर सिलाई लगाएंगे और एक्स्ट्रा कपड़े को कट कर लेंगे। इस तरह से अस्तर के साथ जॉइंट कर लेंगे। तो देखिए मैंने इस तरह से दोनों पार्ट को रेडी कर लिया है स्टिचिंग करके। Then front की दोनों पार्ट को लेना है और यहाँ पर हुक और आई की पट्टी के लिए यहाँ पर हम थोड़ा थोड़ा कट करेंगे। तो सिर्फ एक ही पार्ट पर आप कट करें, यहाँ पर बस थोड़ा सा आधा इंच का मार्जिन लेते हुए कट कर ले। चाहे तो आप दोनों पार्ट में ही कर सकते हैं, लेकिन जो आई वाली साइड होती है वहाँ पर ही हमें वो कट लगानी होती है। तो एक हमने अस्तर की पट्टी ले लिया और एक मैंने मेन कपड़े की पट्टी जो है ले लिया। तो जिस तरह से हम आई और हुक और आई की पट्टी को अटैच करते हैं वैसे ही करेंगे। तो चलिए मैं आपको सिलाई लगा कर दिखाती हूँ। तो जो हुक वाली पट्टी होती है वो हमारे अस्तर की पट्टी होती है। मेन कपड़े की सीधी साइड पर मैंने रखकर आधा इंच का सिलाई मार्जिन लेते हुए सिलाई लगा लिया। ये पट्टी बिल्कुल अंदर तक फोल्ड हो जाएगी, बाहर से दिखाई नहीं देती है। तो इसको हमें बस थोड़ा सा फोल्ड करना है और ऊपर से सिलाई लगानी है। ऊपर और नीचे से ये खुला ही रहेगा, बिल्कुल रेडी नहीं करनी है ऊपर से। तो इस तरह से फोल्ड करके यहाँ पर सिलाई लगा लेनी है। तो इस पट्टी को इसी तरीके से लगानी है, लेकिन जो दूसरा पट्टी है यानी कि हमारी आई वाली पट्टी जो है उसे हम सिर्फ ऊपर से पैक कर लेंगे, यानी कि बिल्कुल ऊपर से हम उसे रेडी कर लेंगे। मैं आपको दिखाती हूँ। थोड़ा सा मैंने कट भी लगाई थी इसीलिए। तो इस पट्टी को हमें डबल लेना है, थोड़ा सा चौड़ा लेना है इस पट्टी को। तो इस तरह से पट्टी को हम रखेंगे ब्लाउज़ के रॉन्ग साइड की तरफ और इसे फोल्ड करके सीधी तरफ फोल्ड करेंगे। तो इस तरह से आधा इंच का सिलाई मार्जिन लेते हुए सिलाई लगाएंगे। तो देखिए ये जो पट्टी है इसे हम ऊपर से यानी कि नेक के साइड से बिल्कुल पैक कर लेंगे, यानी कि बिल्कुल रेडी कर लेंगे। तो इसीलिए मैंने वो कट लगाई थी जो मैं आपको दिखाई थी। तो इस तरह से इसे फोल्ड करनी है। यहाँ पर ये देखिए, तो ये पट्टी थोड़ा सा बाहर से ज़्यादा होता है, जिस तरह से हम नॉर्मली फोल्ड करते हैं वैसे ही करनी है, बस थोड़ा सा ऊपर से पैक कर लेनी है। तो देखिए इस तरह से यहाँ पर सिलाई लगा लेनी है ब्लाउज़ के पार्ट को घुमाकर यहाँ पर इस तरह से। तो देखिए इस तरह से यहाँ पर आई वाली पट्टी को रेडी करनी है और जो हुक वाली पट्टी होगी वो ऊपर से खुला ही रहेगा।
तो अब टक्स पॉइंट के लिए निशान लगा लेनी है फ्रंट की साइड पर। तो यहाँ पर हम दोनों पार्ट को लेंगे। सबसे पहले एक पार्ट के ऊपर निशान लगाएंगे। तो यहाँ पर देखिए टक्स पॉइंट के लिए मैं चार इंच की चौड़ाई रख रही हूँ थर्टी एट साइज़ में। और जितना भी शोल्डर की तरफ से हमें टक्स पॉइंट के लिए निशान लगाना है, जितना भी आपका चेस्ट का साइज़ है उसका चौथा भाग, देन उसके साथ डेढ़ इंच का सिलाई मार्जिन लीजिए, जितना भी आता है उस पर आप निशान लगाइए। मैंने यहाँ पर ग्यारह इंच पर निशान लगाई है। तो अब यहाँ पर दोनों तरफ आधा आधा इंच का सिलाई मार्जिन लेना है और इस लाइन को इस तरह से मिला देनी है। तो अब हम बिल्कुल मिडिल के लाइन को फोल्ड करेंगे और यहाँ पर लाइन के ऊपर से सिलाई लगाएंगे। तो डबल सिलाई लगा लेंगे जिससे कि सिलाई पक्का हो जाएगी। तो इस तरह से दोनों पार्ट में हम सिलाई लगा लेंगे। तो ये जो तरीका मैंने आपको बताया है इसमें पफ ज़्यादा नहीं आएगा, लेकिन ब्लाउज़ का फिटिंग्स बहुत अच्छा आएगा। आपका ब्लाउज़ जो है बिल्कुल टॉप स्टाइल में आपका ब्लाउज़ बनेगा। जो टॉप कटिंग ब्लाउज़ होता है वो आप इसी तरीके से बनाइए, बहुत ही अच्छा फिटिंग्स आता है। ज़रूरी नहीं है कि आपका पफ जो है वो बहुत ज़्यादा आए। और इस तरीके से मैंने फ्रंट का टक्स पॉइंट का सिलाई भी लगा लिया है। तो अब हम यहाँ पर शोल्डर जॉइन कर लेंगे। तो देखिए बैक पार्ट बैक पार्ट को हम इस तरह से रखेंगे और जो आर्म होल वाली साइड है वहाँ से मिलाते हुए यहाँ पर शोल्डर की सिलाई लगा लेनी है। शोल्डर जॉइन करने के बाद अब हम ब्लाउज़ को फोल्ड करके रखेंगे कॉलर कटिंग करने के लिए। इस तरह से फोल्ड करेंगे जिससे आई वाली पट्टी जो है वो बाहर की तरफ होकर इस तरह से रहेगी। अब हम यहाँ पर कॉलर के लिए लेंथ निकालेंगे तो उसके लिए मेज़रिंग टेप को हम जो हुक वाली पट्टी है वहाँ से रखेंगे और इस तरह से घुमाकर यहाँ तक हम मेज़र करेंगे। टोटल यहाँ पर मेरा नाइन इंच लेंथ आ रहा है, जिसको हम डबल कर लेंगे तो हो जाएगी अठारह इंच यानी कि एटीन इंच। तो हमारा कॉलर का लेंथ हो गया 18 इंच। तो यहाँ पर हम बुकरम लेंगे, जो मोटा वाला ग्लू वाला बुकरम होता है वो लेंगे। इस तरह से फोल्ड करके रखेंगे। अब जितना हमारा कॉलर का आधा, कॉलर का लेंथ का आधा जितना होता है उससे एक इंच बढ़ाकर हमें बुकरम का चौड़ाई रखनी है, यानी कि नाइन नाइन इंच मेरा कॉलर का आधा है, उसे हम एक इंच बढ़ा लेंगे तो आ जाएगी दस इंच। टेन इंच का चौड़ाई रखते हुए यहाँ पर मैंने बुकरम को फोल्ड किया है। सबसे पहले नीचे से एक सीधा लाइन ड्रॉ कर लेंगे। इसके बाद कॉलर की चौड़ाई मैं साढ़े तीन इंच रख रही हूँ, यानी कि थ्री पॉइंट फाइव इंच। तो इस तरह से दो तीन निशान थ्री पॉइंट फाइव इंच पर लगानी है और तीनों निशान को स्केल से ड्रॉ कर लेना है इस तरह से। यहाँ पर हम ऊपर की लाइन पर 10 इंच पर एक बार फिर से निशान लगाएंगे और इस निशान को स्केल से ड्रॉ कर लेंगे इस तरह से। अब हम नीचे से एक इंच ऊपर एक निशान लगाएंगे और ऊपर वाली लाइन से ऊपर एक इंच ऊपर एक निशान लगाएंगे। तो दोनों निशान एक एक इंच पर लगानी है, एक नीचे से और एक ऊपर से। अब हम नीचे वाली लाइन को यहाँ पर हल्का सा गोलाई देते हुए यहाँ पर फ्रेंच कप की मदद से इस लाइन को इस तरह से ड्रॉ कर लेंगे। आप चाहे तो इसको हाथ से भी बना सकते हैं, बस गोलाई वाला लाइन हो बस वही चलेगा। इस तरह से हम इस लाइन को ड्रॉ कर लेंगे। अब हम इस लाइन को मेज़र करेंगे नाइन इंच पर। जितना भी आपका कॉलर का लेंथ है उसके आधा जितना होता है उस निशान को हमें इस तरह से मेज़र करके लगानी है। नाइन इंच जहाँ पर आ रहा है वहाँ पर हम निशान को ड्रॉ करेंगे यहाँ पर इस तरह से। ये देखिए मेरा नाइन इंच यहाँ पर आ रहा है। तो अब हमें क्या करनी है, स्केल लेनी है और ऊपर जो एक इंच का निशान दिखाई दे रहा है यहाँ पर, ये देखिए इस निशान को थोड़ा सा हम हाथ से इस तरह से गोलाई दे देंगे, ठीक है। और नीचे जो मैंने नाइन इंच का निशान लगाई है वहाँ से हम थोड़ा सा तिरछा में इस लाइन को ऊपर की तरफ ड्रॉ करके मिला लेंगे। देखिए इस तरह से बहुत ही इजी है। तो कॉलर की मार्किंग हो गई है, अब हम इसकी कटिंग कर लेंगे। तो शर्ट कॉलर, कोट कॉलर, दोनों कॉलर की कटिंग बिल्कुल सेम होता है। बस कोट कॉलर में थोड़ा सा नीचे की तरफ एक्स्ट्रा एक शेप होता है जिसे हमें फोल्ड करनी पड़ती है, और शर्ट कॉलर जो है बस ऊपर का जितना कॉलर है उतना ही रहता है, लेकिन दोनों कॉलर का कटिंग जो है वो बिल्कुल सेम होता है। तो इस तरह से मैंने कॉलर की कटिंग कर लिया है। अब मैंने मैंने कपड़े को ले लिया है जिसको मैंने डबल फोल्ड करके रखा है। इसके ऊपर कॉलर को रखेंगे और आयरन से अच्छे से प्रेस लगाकर कपड़े के साथ चिपका लेंगे। देन साइड पर आधा इंच का कपड़ा रखते हुए बाकी सारे कपड़े को कट कर लेंगे। तो बस ध्यान रहे कि दोनों पार्ट की जो सीधा साइड है वो अंदर की तरफ रहे। और अब हम ऊपर की तरफ तीनों साइड पर सिलाई लगा लेंगे। तो देखिए अब मैं आपको सिलाई लगा कर भी दिखा देती हूँ। तो देखिए बस एक साइड खुला हुआ रहेगा और बाकी तीनों साइड पर सिलाई लगानी है। तो इस तरह से मैंने सिलाई लगा लिया है। देन कॉलर को फोल्ड करके सीधा कर लेना है, दोनों कॉर्नर को अच्छे से निकाल लेना है और ऊपर से आयरन से एक बार प्रेस लगा लेना है। तो इस तरह से कॉलर को बिल्कुल मैंने रेडी कर लिया है। अब हम यहाँ पर ब्लाउज़ के पार्ट को लेंगे। तो यहाँ पर मैंने बैक पार्ट में टक्स पॉइंट का सिलाई जो है अभी तक नहीं लगाई है, तो वो मैं एक बार आपको दिखा देती हूँ कि कितना इंच पर लगानी है। चार इंच का चौड़ाई लेना है और हाई नेक ब्लाउज़ पर पाँच इंच का लेंथ लीजिए, इस तरह से निशान लगाइए। तो देखिए इस तरह से दोनों साइड पर ही निशान को बना लेनी है। तो जिस तरीके से मैंने फ्रंट का सिलाई लगाना आपको बताया है, बिल्कुल सेम उसी तरीके से यहाँ पर भी सिलाई लगानी है। अब मैं आपको कॉलर लगाना थोड़ा सा अलग तरीके से दिखाऊंगी। तो यहाँ पर आपको कॉलर को सबसे पहले ध्यान से देखनी है। यहाँ पर मैंने कॉलर के नीचे यानी कि जहाँ तक बुकरम है उसके नीचे मैंने आधा इंच का कपड़ा रखा है, जो कि हमारा सिलाई मार्जिन है। ये देखिए यहाँ पर देख सकते हैं। तो बस उस निशान को यानी कि बुकरम को अपने हाथ से टच करते हुए यहाँ पर हल्का सा निशान लगानी है। इससे क्या होगा कि कितना इंच का सिलाई मार्जिन है वो हमें ऊपर से दिखाई देगा और उस निशान के ऊपर से हम सिलाई लगा पाएंगे इजीली। तो इस तरह से निशान मैंने ड्रॉ कर लिया है। अब हम ब्लाउज़ के पार्ट को उठाएंगे और ये देखिए जहाँ तक हमारी आई वाली पट्टी लगा हुआ है बिल्कुल सामने से मैंने तैयार करके रखा है, उसके सामने से यानी कि आई वाली पट्टी को छोड़कर जो खुला वाला कपड़ा है उसके ऊपर से आधा इंच का सिलाई मार्जिन लेते हुए जो निशान मैंने लगाया है कॉलर के ऊपर उस निशान के ऊपर से सिलाई लगा लेना है। तो बस इस तरह से जो हुक वाली पट्टी है उसके ऊपर तक हम लगाएंगे, बिल्कुल लास्ट तक कॉलर को लगा लेंगे। तो देन क्या करेंगे, ऊपर से और एक पट्टी रखेंगे और ऊपर से सिलाई लगाएंगे सेम सिलाई मार्जिन लेते हुए।
छोटे छोटे से कट भी लगा लेंगे। इसके बाद इसे हम फोल्ड करके ऊपर से तुरपाई कर लेंगे, यानी कि हेम स्टिच। हेम स्टिच यानी कि तुरपाई ऊपर से कर लेनी है। तो इस तरह से नॉर्मली हम कॉलर को लगाते हैं। जो हाफ कॉलर वाली ब्लाउज़ होता है वहाँ पर हम उरेब पट्टी से अपने कॉलर को फिनिशिंग देते हैं। बिल्कुल उसी तरीके से शर्ट कॉलर में भी हम उरेब पट्टी से अपने कॉलर का फिनिशिंग जो है वो बना सकते हैं और तुरपाई करने के बाद अपने कॉलर का जो फिनिशिंग है वो बहुत ज़्यादा अच्छे से आ जाती है। इसके बाद हमें फिर से ओरे पट्टी कटिंग करनी है। कपड़े की बिल्कुल बीचों बीच से हम एक इंच का चौड़ाई लेते हुए ओरे पट्टी को इस तरह से कटिंग करते हैं। ये देखिए, स्लीवलेस ब्लाउज़ बनाने के टाइम पर हमें जो आर्म होल वाली साइड है वहाँ पर ओरे पट्टी को लगाकर फोल्ड कर लेते हैं। सीधा पट्टी अगर आप यहाँ पर लेंगे तो आपका आर्म होल में फिनिशिंग बिल्कुल नहीं आएगी। तो यहाँ पर आपको ओरेब पट्टी लेनी है। जब भी आप स्लीवलेस ब्लाउज़ बनाने जाओ आर्म होल में पट्टी लगानी होती है तो वहाँ पर आपको ओरेब पट्टी लगानी होती है। तो इस तरह से आर्म होल में हम पट्टी को रखेंगे, आधा इंच का सिलाई मार्जिन लेंगे और सिलाई लगाएंगे इस तरह से। इसके बाद छोटे छोटे से कट लगाएंगे, पट्टी को फोल्ड करके हाथ से प्रेस लगाएंगे। पट्टी के ऊपर आप थोड़ा थोड़ा सा कट कर लीजिए, then पट्टी को फोल्ड कीजिए और ऊपर से सिलाई लगाइए। इससे जो है फिनिशिंग बहुत ही अच्छे से आएगी, कपड़े में बिल्कुल भी झोल वगैरह नहीं आएगी और इस तरीके से सिलाई जो है लगा लीजिए। तो देखिए, सिलाई लगाने के बाद आर्म होल के अंदर जो फिनिशिंग आता है वो अंदर से और बाहर से दोनों तरफ से फिनिशिंग बहुत ही अच्छे से आ जाती है। तो देखिए, इस तरीके से दोनों तरफ हम और पट्टी को लगाकर अपने आर्म होल को तैयार कर लेंगे। उसके बाद हम अपने ब्लाउज़ को फिटिंग्स कर लेंगे। हाँ, उससे पहले नीचे से कमर पट्टी ज़रूर लगा लेनी है। तो कमर पट्टी का चौड़ाई दो या ढाई इंच लीजिए और यहाँ पर इस तरह से सिलाई लगानी है। तो यहाँ पर मैं ब्लाउज़ पर कमर पट्टी में हेम स्टिच यानी कि तुरपाई करती हूँ, जिसमें फिनिशिंग बहुत अच्छा आता है। तो इसलिए मैं अभी इसे फोल्ड करके पिन लगा रही हूँ। बाद में हम ब्लाउज़ को फिटिंग्स करने के बाद यहाँ पर तुरपाई कर लूँगी। तो कॉलर के नीचे की तुरपाई आपको कैसे करनी है वो मैं आपको एक बार दिखा देती हूँ। सबसे पहले यहाँ पर आपको जो सुई धागा लेनी है उस धागे को आपको सिंगल फोल्ड में लेनी है और पट्टी के ऊपर मैंने थोड़ा थोड़ा सा कट कर लिया है। Then थोड़ा सा पट्टी बाहर की तरफ से एक्स्ट्रा रखनी थी, उसे मैंने बाहर से फोल्ड कर लिया। Then सामने की तरफ से ये देखिए इस तरह से सुई धागे को हम उठाएंगे। यहाँ पर पीछे से जो नॉट वाली जगह था वो मैंने पट्टी के अंदर दबा दिया। Then मैंने फिर से वहाँ से इस तरह से तुरपाई जो है करनी है। तो पूरे कॉलर के नीचे की जितना पट्टी है उससे थोड़ा थोड़ा सा कट कर कट करते जाना है पट्टी को। Then fold करते हुए ऊपर से सिलाई लगा लेनी है। इसमें आपका फिनिशिंग बहुत अच्छी आएगी।
तो देखिए इस तरीके से मैंने पूरे पट्टी को फोल्ड करके तुरपाई कर लिया है। ये देखिए ऊपर से भी फिनिशिंग आपका बहुत ही अच्छे से रहेगा। इसके बाद मैंने अपने हिसाब से ब्लाउज़ को फिटिंग्स कर लिया है। तो स्लीवलेस ब्लाउज़ में एक चीज़ मैं आपको बता देती हूँ कि आप आर्म होल का एक बार मेज़रमेंट ज़रूर लीजिएगा, देन फिटिंग्स का मार्किंग करके फिटिंग्स कर लीजिएगा। तो आर्म होल में फिनिशिंग जो है वो अच्छा आएगा, फिटिंग्स भी अच्छा आएगा। ठीक है, स्लीवलेस ब्लाउज़ में आर्म होल में हमें फिटिंग्स ज़्यादा चाहिए होता है, तो इसलिए ज़रूर आप आर्म होल का मेज़रमेंट लेकर फिटिंग्स कीजिए। तो इस तरह से आज की ब्लाउज़ को हमने रेडी कर लिया है। तो आज की ये वीडियो आप सभी को कैसा लगा है ज़रूर मुझे कमेंट पर बताइए। तो आप भी बनाइए इस तरीके से एक शर्ट कॉलर वाली ब्लाउज़ को, बहुत ही आसान है। और अगर आप मेरी वीडियो बिल्कुल पहली बार देख रहे हैं तो ऐसे ही और भी वीडियो देखने के लिए जल्दी से आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। और आप मुझे इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर मिल जाएगी। तो बस आज के लिए इतना ही, मिलते हैं आप सभी से अगले वीडियो में।